दोस्तों ये बात आप लोग जानते ही हो कि इन दिनों बॉलीवुड के अनसंग वॉरियर यानी कि वर्सेटाइल सुपरस्टार Ajay Devgan अपनी आने वाली मच अवेटेड फिल्म शैतान को लेकर काफी चर्चाओं में है, जो कि भैया सिनेमा घरों में रिलीज होने के लिए पूरी तरह से तैयार है कल, यानी कि भाई यह फिल्म कल सिनेमा घरों में रिलीज हो जाएगी। और भाई इसी बात को ध्यान रखते हुए इस फिल्म का एडवांस बुकिंग पूरे विश्व में शुरू किया जा चुका है। तो भैया इस फिल्म को पहले दिन के लिए कितने का एडवांस मिल चुका है अभी तक और इस फिल्म के इंडिया के तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से अभी तक कितने सारे टिकट बिक चुके हैं, इन सारी जानकारियों को मैं आपके सामने रखूंगा इस छोटे से रिपोर्ट के माध्यम से। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे साथ अंत तक। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नरेंद्र और मैं आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION में। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं आप लोगों के सामने शैतान के पहले दिन के एडवांस बुकिंग रिपोर्ट की जानकारी दूं, उससे पहले कि मैं आपको ये जानकारी दूं कि भैया इंडिया के तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से इस फिल्म के अभी तक कितने सारे टिकट बिके हैं, तो कि भैया उससे पहले मैं आपको इंडिया के उन टॉप नाइन फिल्मों के बारे में जानकारी देना चाहूंगा जिनके पहले दिन के लिए इंडिया में बहुत ही कम टिकट बिके थे मेरे भाई। तो भैया इस टॉप नाइन फिल्मों की लिस्ट में नौवें नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है शमशेरा, जो कि भाई जब सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली थी तो भैया इस फिल्म का बज़ काफी स्ट्रांग था। लेकिन भाई इस फिल्म को पहले दिन के लिए कितने सारे टिकट बिके इंडिया के तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से, तो भैया उसकी संख्या थी 46,000। उसके बाद भैया इस लिस्ट में आठवें नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है सैम बहादुर, जिसके पहले दिन के लिए जो पूरे इंडिया से टिकट बिके थे तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से, तो भैया उसकी संख्या थी 51,000। उसके बाद भी इस लिस्ट में सातवें नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है ड्रीम गर्ल का पार्ट टू, जिसके पहले दिन के लिए पूरे इंडिया से जो टिकट बिके थे उसकी संख्या थी 54,000। उसके बाद भी इस लिस्ट में छठे नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है गंगूबाई काठियावाड़ी, जिसके पहले दिन के लिए पूरे इंडिया से जो टिकट बिके थे उसकी संख्या थी 56,000। उसके बाद भी इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है जुग जुग जियो, जिसके पहले दिन के लिए पूरे इंडिया से जो टिकट बिके थे एडवांस बुकिंग के माध्यम से, तो उसकी संख्या थी fifty four fifty seven thousand. Then उसके बाद भी इस लिस्ट में चौथे नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है सत्य प्रेम की कथा, जिसके पहले दिन के लिए इंडिया के तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से जो टिकट बिके थे उसकी संख्या थी 58,000। उसके बाद इस लिस्ट में चौथे नंबर पर जो फिल्म है वो फिल्म है किसी का भाई किसी की जान, जिसके भी भैया पहले दिन के लिए, सॉरी चौथा नंबर में बोलिया था, ये हमारे लिस्ट में तीसरे नंबर पर फिल्म है। तो भैया इस फिल्म के जो पहले दिन के लिए जो पूरे इंडिया से टिकट बिके थे इंडिया के तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से, तो भैया उसकी संख्या थी 58,000। उसके बाद भैया इस लिस्ट में नंबर टू की पोजीशन पर जो फिल्म है वो फिल्म है विक्रम वेधा, जिसके पहले दिन के लिए पूरे इंडिया से जो टिकट बिके थे तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से, तो भैया उसकी संख्या थी 60,000। और उसके बाद भैया नंबर वन में यानी कि नंबर वन के पोजीशन पर जो फिल्म है वो फिल्म है लाल सिंह चड्ढा, जिसके पूरे इंडिया से इंडिया के तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से टिकट बिके थे उसकी संख्या थी 63,000। यानी कि भैया 63,000 टिकटों को अगर पार कर जाती है भाई शैतान, तो भाई कम से कम इस रिकॉर्ड बुक में तो उसका पोजीशन अच्छा हो जाएगा। लेकिन अगर हम लोग करेंट टाइम की अगर बात करें तो अभी तक इस फिल्म के जो इंडिया के तीन प्रमुख मल्टीप्लेक्स चैनल्स के माध्यम से जो टिकट बिके हैं उसकी संख्या है केवल 29,500। यानी कि भैया इस फिल्म को, इस रिकॉर्ड को ब्रेक करने के लिए और अभी कम से कम चौंतीस हजार टिकट बेचने पड़ेंगे। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है, क्या ये फिल्म ये आंकड़ा पार करने में कामयाब रहेगी? वैसे अगर मैं आप लोगों को ये जानकारी दूं कि भैया अभी तक एडवांस बुकिंग के मामले में शैतान जो है वो दो करोड़ के आंकड़े को पार कर गई है, तो भाई ये एक अच्छा संकेत है इस फिल्म के लिए कि भैया ये फिल्म पहले दिन बहुत ही आसानी से दस करोड़ का आंकड़ा पार करके दिखा सकती है। यानी भैया शैतान को लेकर ये जानकारी हम लोग के सामने आ रही है कि भैया इस फिल्म के हिंदी टू डी वर्जन के माध्यम से अभी तक जो पूरे इंडिया में टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या है अठासी हज़ार आठ सौ तिरसठ, जिसके माध्यम से इस फिल्म को two crore five lakh sixty three thousand one hundred forty three का एडवांस बुकिंग मिल चुका है। वहीं पर इस फिल्म के हिंदी आईसीई वर्जन के माध्यम से अभी तक जो टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या है एक सौ छिहत्तर, जिसकी मदद से इस फिल्म को चौरानवे हज़ार आठ सौ पचास का एडवांस बुकिंग अभी तक पूरे इंडिया से मिल चुका है। यानी भैया ओवरऑल इस फिल्म के अभी तक पूरे इंडिया में जो टिकट बिक चुके हैं उसकी संख्या है नवासी हज़ार उनतालीस। यानी कि भैया इतने सारे टिकटों को बेचने के बाद इस फिल्म को two crore six lakh fifty seven thousand nine hundred ninety three का एडवांस बुकिंग पूरे इंडिया से मिल चुका है मेरे भाई। यानी कि अच्छा खासा प्रदर्शन करते हुए ये फिल्म कल सिनेमा घरों में रिलीज होने के लिए पूरी तरह से तैयार है। तो दोस्तों आप अपने कमेंट के माध्यम से मुझे बताइएगा कि आपको क्या लगता है शैतान कल कितने का एडवांस बुकिंग लेकर सिनेमा घरों में एंट्री मारेगी? क्या यह फिल्म लाल सिंह चड्ढा का रिकॉर्ड तोड़ने में कामयाब रहेगी? क्या इस फिल्म को कल तक कम से कम छह करोड़ से सात करोड़ का एडवांस बुकिंग पूरे इंडिया से मिल जाएगा? इन सभी सवालों का जवाब आप मुझे अपने कमेंट के माध्यम से जरूर भेजिएगा। तो बॉलीवुड से जुड़े और भी कई सारे खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल यानी कि VIRAL NEWS JUNCTION को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हमारे अपडेट्स को जानने के लिए बेल आइकन को।